दुनिया का सबसे प्राचीन और प्रभावशाली नुस्खा अम्बरी तिला। इसके मलने से यानी इसकी मालिश करने से लिंग की सुस्ती, टेढ़ापन, पतलापन, छोटापन आदि खराबियां दूर होकर लिंग बड़ा, मोटा और कड़ा हो जाता है। जो रोगी वैद्यों ने निराश करके छोड़ दिए हैं उन्हें तो ये जरूर ही अवश्य ही आजमाना ही चाहिए। कितने ही वर्षों पुरानी लिंग की खराबी हो, इसके लगाने से पुरुष बच्चे पैदा करने लायक योग्य हो जाता है और चार चार स्त्रियों के साथ भोग कर सकता है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एंशिएंट हर्ब्स ऑफ इंडिया में और मैं डॉक्टर मदन मोहन। और आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे जो अम्बरी तिला है, बहुत ही प्राचीन हमारे ग्रंथ में इसका ये लेख लिखा हुआ है। जिन लोगों का लिंग छोटा है, पतला है, बहुत सारी बचपन की गलतियों की वजह से, शारीरिक कमजोरी की वजह से या फिर बहुत ज़्यादा सेक्स करने की वजह से जिनका लिंग बहुत छोटा रह गया है, पतला हो गया है या फिर सेक्स करते करते बिल्कुल ढीला हो जाता है, उस सब की समस्याओं का निवारण इस प्राचीन ग्रंथ की इस लेख में है। तो मैं इसी पे डिटेल में बात करूंगा आपसे। जो लोग अपनी निजी लाइफ में बहुत परेशान हैं, उनकी पत्नी उनका दुख महसूस करती है, वो खुद भी बहुत ज़्यादा निराश होते हैं, अंदर ही अंदर घुटते हैं क्योंकि उनका लिंग बहुत छोटा है या फिर वो कड़क नहीं रहता है सेक्स ड्राइव के समय पे, कोई भी उनके वीर्य में ताकत नहीं, बिल्कुल कमज़ोर सा वीर्य है, स्पर्म काउंट की भी कमी है और आप चाहते हैं कि राजाओं वाली ज़िंदगी जीना, जो राजा महाराजा पहले पुराने ज़माने में हुआ करते थे, उनकी एक नहीं सौ सौ स्त्रियां होती थी, लेकिन उनकी सेक्स लाइफ फिर भी बहुत बेहतर होती। तो दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। अम्बरी तिला के बारे में जानते हैं, कैसे बनाया जाता है, कैसे काम करता है, क्या इसके पीछे इसका वजह है, जो ये पूरी दुनिया में सबसे निराला और अनोखा अस्सी पचासी प्रकार की जड़ी बूटियों का तेल है। आप सभी को मैंने वीडियो पहले भी बनाया हुआ है, लेकिन मैं आज इसको बताऊंगा कि किस तरह से इसको बनाया जाता है। ये है अम्बरी तिला। आप मेरी बुक है जो इसकी हालत देख के ही समझ सकते हो ये कितनी प्राचीन बुक है, और मैं आपको इसलिए ये सब दिखा रहा हूँ ताकि आपको सौ परसेंट एक हज़ार परसेंट विश्वास हो जाए कि ये जो अम्बरी तिला है कौन सी लैंग्वेज में कितना पुराने शब्दों में लिखा गया है। तो इसमें क्या चाहिए ये अमृत तिला बनाने के लिए, देखिए आपको अगर दिख रहा है तो ठीक है, नहीं तो मैं बता रहा हूँ। इसमें सबसे पहले क्या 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 आइटम चाहिए। लौंग चाहिए, दक्षिणी जायफल चाहिए, हाथी दांत का बुरादा चाहिए, दालचीनी चाहिए, जावित्री चाहिए, केसर चाहिए, मीठा तेल चाहिए, मीठा तेलिया चाहिए, बंगला पान, शुद्ध जमाल गोटा, आंवला हल्दी, बिनौल की मींग, धतूरे के बीज, चमेली के फूलों का रस, सिंदरफ, पीपल, उसारे रेवन, समुद्री समुद्रफल, छोटी हरड़, सुहागा, नख बबूना, प्रत्येक सबको एक एक तोला लेना है। कान का मैल और कबूतर की बीट, अफीम को छः छः माह से लेना है। इन सबको लेकर एक सेर बकरी के दूध में खरल करके और दो सिर पानी मिलाकर उसको और उसमें फिर पावर चमेली का तेल, अरंडी का तेल, कर्र का तेल, सत्यानाशी के बीजों का तेल, महुए का तेल, प्रत्येक एक एक तोला, एक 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 छटाक लेकर ऊपर की सभी दवाओं को कढ़ाई में डालकर मंदी आंच पर पकाना है। जब तक ये पककर जल जाएगा और तेल ऊपर निथर के आ जाएगा तो उसको छान लेना है। छानने के बाद उसमें आपको बादाम का तेल, लोबान का तेल, लौंग का तेल, दालचीनी का तेल, जमाल घोटे का तेल, असली ब्रांडी, सब दो दो तोले मिलानी है। जुंद बदस्तर छः मासा, कस्तूरी छः मासा और अंबर दो मासा, इस सबको मिलाकर खल करके छान के एक शीशी में भर के रख लेना है। जैसा मैंने बताया था, लिंग की सीवन और सुपारी यानी कि आगे का लाल हिस्सा छोड़कर नीचे की ओर मालिश करें, ऊपर से नीचे के ऊपर इसकी मसाज करनी है, मालिश करनी है लिंग की। इसके मलने से सुस्ती, लिंग में जो सुस्ती है बिल्कुल ढीलापन है, उसमें कड़कपन नहीं है, टेढ़ापन है, पतला है लिंग, छोटा है, छोटापन आदि सभी खराबियां दूर होकर लिंग बड़ा हो जाएगा, मोटा हो जाएगा और बहुत कड़ा हो जाता है। इसमें लिखा हुआ है, मैं नहीं बोल रहा, ये प्राचीन ग्रंथ बोल रहा है, जिसकी ये हंड्रेड परसेंट गारंटी देता है। जो रोगी वैद्यों ने निराश करके छोड़ दिए हैं उन्हें तो ये अवश्य ही आजमाना चाहिए। इस बात पे आप बार बार ध्यान दीजिए। जो लोग ये कहते हैं कि लिंग बड़ा नहीं होता, लिंग छोटा ही रहता है, ये सब बेकार की बात है, तो ये पुराना ग्रंथ कह रहा है कि जो रोगी वैद्यों ने निराश करके छोड़ दिए उन्हें तो ये अवश्य ही आजमाना चाहिए। कितना ही बरसों पुरानी लिंग की खराबी हो, यानी कि छोटापन हो, टेढ़ापन हो, पतला हो, बिल्कुल दम नहीं है, इसके लगाने से पुरुष संतान पैदा करने लायक योग्य हो जाता है। यानी कि जो बिल्कुल नपुंसक है, जो बिल्कुल कुछ काम के लायक नहीं, औरत के मतलब का ही नहीं है, वो इंसान भी बच्चे पैदा कर सकता है और चार चार स्त्रियों के साथ, यानी आठ दस स्त्रियों के साथ एक दिन में सेक्स कर सकता है। तो इस पर आप विशेष ध्यान दीजिए। अब मैं आगे बताऊंगा इसको, जितनी भी इसमें सारी सामग्री है, क्या-क्या सामग्री है, इनको कैसे कैसे मिलाना है, कैसे बनाना है। आप वीडियो से बिल्कुल भी स्किप मत करिए, पूरा वीडियो देखिए और लास्ट में अमृत तिला का जो रिजल्ट है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, तो आप बने रहिए वीडियो में। तो दोस्तों यहाँ से आप शुरू करते हैं। कुछ दवाइयाँ मैंने पहले इसमें डाल के कूट ली थी, मैं वीडियो का इसका इस, रिकॉर्डिंग करना उस टाइम पे भूल गया था, लेकिन आपको धीरे-धीरे बताऊंगा कि ये जितनी भी हमारे पास जड़ी बूटियाँ जो अभी इसमें मैंने पढ़ी हैं अपने पुराने ग्रंथ में, जैसे सिंदरफ मैंने डाल लिया है, ठीक है, और इसमें सुहागा भी डाल लिया, तो कुछ दो तीन चीज़ें मैंने इस पर पहले ही डाल रही है, लेकिन अब मैं एक एक करके आपको डालता रहूँगा, दिखाता रहूँगा। आप पूरा वीडियो देखते रहिए ध्यान से, एक एक स्टेप इसमें देखिए और फिर इसके बाद जो रिजल्ट आपको या किसी को चाहिए, जो आपकी बरसों पुरानी एक मिथ है, आपको ये लगता है कि सब बकवास होता है, लेकिन देखो हम झूठ बोल सकते हैं, लेकिन कभी आयुर्वेद और हमारे प्राचीन ग्रंथ कभी झूठ नहीं बोल सकते। तो ये सारी दवाएं मैं आपके सामने लाया हूँ, ये एक एक करके मैं दिखा रहा हूँ आपको, जो भी उसमें चीज़ें हैं जो आपको मैंने बताई हैं, ठीक है। जैसे छोटी हरड़ हो गई, ये पीपल हो गया, ठीक है, नीचे सुहागा मैंने बोला था, मैंने डाल दिया था उसमें <clears throat> पहले ही। और इसके बाद आप ये देखिए, ये है लौंग है, जो आप जानते हैं साधारण सब लौंग, ये धतूरे के बीजों का, ये बीज हैं धतूरे के, जो जैसा कि हमारी उसमें इंग्रेडिएंट्स बताया गया है, तो ये धतूरे के बीज भी लाए गए हैं। ये समुद्र फल है, ये समुद्र फल है, और इसमें ये नख है, बबूना भी इसके पास में रखा है, ये दालचीनी है, ये बबूना है, और ये आप देख रहे हैं ये है जावित्री और ये है दक्षिणी जायफल। ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें सामग्री एक एक करके हम खलर में डाल डाल के इसको कूटेंगे। कूटने के बाद इसको तैयार करेंगे और जो प्रोसेस है उसी प्रोसेस से हम आपको दिखाते रहेंगे, तो आप इसको देखते रहिए। इधर देखो ये चमेली के फूल हैं और ये बिनौले की मींग, ये दो इंग्रेडिएंट और आपको ये सभी एक एक करके आप देखिए जो भी है मेरे पास सभी के सभी इसमें अवेलेबल हैं और मैं ओरिजिनली तौर पे आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको ऐसा ना लगे कि लोग नकली काम करते हैं। यहाँ बहुत ही शुद्ध और आयुर्वेद पे काम होता है। जो चीज़ की ज़रूरत है वो चीज़ जितना अवेलेबल पॉसिबल हुई है हमने इसमें डाली है। जैसे आप देखिए यहाँ से शुरू करते हैं, ये चमेली का तेल है, ये जमाल गोटे का तेल है, ये लोबान का तेल है, ठीक है, ये लोबान का तेल है, ये अरंडी का तेल है, ये दालचीनी का तेल है, ये महुआ का तेल है, महुआ का तेल है, ये सत्यानाशी का तेल है। सत्यानाशी को स्वर्णमाक्षी भी कहते हैं संस्कृत में और बहुत इसका उपयोग होता है। ये कर्र का तेल है जो कि बहुत रेयर मिलता है, ठीक है, आपको किसी अच्छे प्राचीन पंसारी पे ही मिलेगा। ये बादाम का तेल है, ये चमेली का तेल है जो इसमें ज़्यादा मात्रा में यूज होगा, ये चमेली का तेल है। तो इस प्रकार सभी प्रकार के जो तेल इसमें डलेंगे वो हमारे पास ये कलेक्शन है, हम वीडियो बना रहे हैं उसके लिए हमने पहले पूरी सामग्री को तैयार किया गया है। उसके साथ में जितनी भी जड़ी बूटियाँ इसमें बताई गई थी वो भी हमारे पास रखी हुई हैं। और अब शुरू करते हैं इसके बनाने का प्रोसेस जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप देखिएगा बहुत ही ज़बरदस्त प्राचीन तरीका का ये नुस्खा अंबरी तिला हम तैयार करेंगे। जिस किसी भी भाई को ये चाहिए बना हुआ, हमसे स्क्रीन पे जो नंबर है संपर्क करके ले सकते हैं और इसका कमाल का रिजल्ट देख के आप भी दंग रह जाएंगे। तो सबसे पहले तो सारी एक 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 करके जितनी भी ये जड़ी बूटियाँ हैं हमको इनको इस खल्लड़ में डाल के कूटना है और पूरा इनका एक फाइन पाउडर जैसा बनाना है ताकि इसको हम आगे प्रोसेस में ले सकें। तो आप देखते रहिए वीडियो को, हम पूरा एक एक करके सभी को कूटेंगे और डालेंगे।
अब जैसा देख आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से कूट लिया गया है, बहुत फाइन पाउडर इसका बन गया है। अब यहाँ से आगे हम इसका दूसरा स्टेप जो है वो शुरू करते हैं। ये दो चीज़ रह गई थी, मैं आपको उस टाइम पे दिखा नहीं पाया क्योंकि बाद में ये, क्योंकि बहुत बहुत रेयर पॉसिबल चीज़ें होती हैं, आप जैसा जानते हैं। ये कबूतर की बीट है, लेकिन जैसा किसी हमारे वैद्य ने, पुराने ऋषि मुनि ने बताया है नुस्खा, हमको उसी तरह से बनाना है। ये कबूतर की बीट है और ये कान का मैल है जो ईयर वैक्स जिसको बोलते हैं, तो ये भी आप अपने घर में ही अवेलेबल हो सकता है। अगर जो भी कोई बना रहा है नुस्खा अपने घर पे भी तैयार कर सकता है, किसी को नहीं अगर घर से बन पाता है, चीज़ें अवेलेबल नहीं हो पाती, तो हमसे वो खरीद सकते हैं। बहुत महंगा नुस्खा बनता है ये, लेकिन आप बना सकते हैं इसको। तो सबसे पहले तो हम कढ़ाई रख लेते हैं गैस चूल्हे पर और ऑन कर देते हैं गैस को। इसमें हम बकरी का एक चटाक जो एक सेर दूध है, बकरी का दूध इसमें डालते हैं और इसमें दो सेर पानी, जिस तरीके से बताया था, बकरी का दूध और पानी। तो दोस्तों यहाँ से हम शुरू करते हैं अपना प्रोसेस, इसको कैसे बनाया जाता है। बिल्कुल होममेड तरीके से, शुद्ध सौ परसेंट ये ऑयल रहेगा, इसके लगाने से तुरंत इफेक्ट आएगा। तो यहाँ से हम शुरू करते हैं। ये हमने गैस को ऑन कर दिया है, कढ़ाई में बकरी का दूध डाल लिया है और इसके बाद जो भी प्रोसेस है एक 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 करके हम डालते जाएंगे, आप देखते रहिए। तो बकरी का दूध ये अब उबलने लगा है। अब इसमें जो भी ऑयल इसके साथ डलेंगे और जो हमारे जो जड़ी बूटियों का ये पाउडर है, ये हमारे पास सब कुछ यहाँ पे रेडी रखा हुआ है। एक एक करके इनको हम डालेंगे, जैसा जैसा नुस्खे में बताया गया है वैसा ही हम इसको फॉलो करते हुए इस ऑयल को बनाएंगे अभी।
अब देखिए, जैसा आप देख रहे हैं सारी चीज़ डाल दी गई हैं। तेल जो है अभी उबलना स्टार्ट हो गया है, जिसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है, नमी है और जो फालतू चीज़ें हैं वो अभी जलना शुरू हो गई है। अभी अपनी इस जड़ी बूटी जितनी भी डाली हैं उनका देखिए ये ऊपर आने लगी हैं। धीरे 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 ये ऑयल बनने की अपनी प्रोसेस में है। अभी इस स्टेज पर आप देखेंगे बहुत सारा जो पानी और जो एक्स्ट्रा नमी जड़ी बूटियों में होगी वो उड़ चुकी है। काफ़ी ऑयल अभी बनने की कगार पर आ चुका है। अभी इस स्टेज पर देखेंगे आप तो पूरा पानी लगभग लगभग उड़ चुका है और ऑयल अपना नीचे से दिखने लगा है। जितनी भी जड़ी बूटी हैं वो जल के इसमें बिल्कुल भस्म हो चुकी है। उनका पूरा का पूरा जो अर्क है वो ऑयल के अंदर आ चुका है। अभी देखिए पूरी तरह से ऑयल बनकर रेडी हो चुका है। अब बस इसकी गैस बंद करेंगे थोड़ी देर में और इसको थोड़ी देर इसको पकाते हैं। उसके बाद गैस बंद कर करके उसको गैस बंद करके इसका ऑयल को ठंडा करेंगे और ठंडा करके फिर आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। अब देखिए पूरी तरह से जो ऑयल है ठंडा हो चुका है। जितनी भी जड़ी बूटियां हैं जो जल के इसमें राख हो गई हैं वो नीचे बैठ चुकी हैं। ऑयल निथर के ऊपर आ चुका है, जैसा कि हमारे उसमें प्रोसेस में बताया गया था, प्राचीन किताब में जैसा दिखाया था उसी तरह से अब ये आप देखिए ऑयल पूरी तरह से बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही शानदार ऑयल ये बन के तैयार हुआ है। हंड्रेड परसेंट आयुर्वेदिक है, कोई इसमें अशुद्धि नहीं है, किसी भी प्रकार का केमिकल प्रोसेस नहीं है, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है। इसी को बोलते हैं असली आयुर्वेदा और असली दवा।
अभी लास्ट स्टेज पे देखिए, अब इसको अच्छी तरह से हम छान लेते हैं। जो एक्स्ट्रा जड़ी बूटियों का जो रह गया कचरा वो बाहर रह जाएगा और इसको हम एक बोतल में प्रिजर्व करके रख लेते हैं, यानी कि भर कर रख लेते हैं। बाद में उससे हम जो बची हुई जो ऑयल्स और जो प्रोसेस है वो डाल के इसको कंप्लीट करेंगे और आपको दिखाएंगे। अब दोस्तों देखिए, बाकी का एक सैंपल हम आपको बना के दिखा रहे हैं। इसका 50 एम एल की जो बोतल की पैकिंग है उसमें अब बाकी की चीज़ें मिला के आपको दिखाएंगे। वैसे पूरे में हम मिला देंगे अलग से, लेकिन आपको अच्छे से समझ में आए। ये बादाम का तेल इसमें अब जाएगा, ठीक है जी। तो बादाम का तेल इसमें रिक्वायर्ड जितना अमाउंट है वो डाल देंगे। ये देखिए, ये लोहबान का तेल है जो आपको दिखाया था पहले, वो लोहबान का तेल, तेल अभी इसमें डाला जाएगा। तो अभी इसमें लोहबान का तेल डाल देते हैं। इसी तरह का गाढ़ा तेल होता है लोहबान का। इसके बाद ये शुद्ध जमाल गोटे का तेल डाल रहे हैं अब हम इसमें। आप देखिए जमाल गोटे का तेल, इसी तरह हम इसमें जमाल गोटे का ऑयल भी मिला देंगे। अब ये आ जाता हमारा लौंग का तेल। आप जानते हैं लौंग का तेल जो लिंग की उसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो जितने भी ऑयल और जितनी भी चीज़ें इंग्रेडिएंट्स आप देख के हैरान रह जाएंगे कि किसी हमारे ऋषि मुनि ने इतना ज़बरदस्त नुस्खा पूरे, मैं नहीं जानता आयुर्वेद में कहीं दुनिया में भी होगा, कहीं लिखा होगा। तो ये लौंग का तेल डाल देते हैं। लौंग के तेल के बाद ये कर्र का तेल डालेंगे हम, ठीक है। कर्र का तेल मिलाना पड़ेगा अपन को, पहले भी उसमें वहाँ मिलाना, वहाँ भी मिला दिया था हमने और यहाँ भी हमने डाल दिया थोड़ा सा। अब इसको आपस में अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें अपन, इसके बाद इसमें कस्तूरी और अंबर और जुंद बदस्तर, वो तीनों चीज़ बहुत महंगी होती हैं, लेकिन वो तीनों चीज़ें हम मिला के एक बार इस ऑयल को और गर्म करेंगे और फिर छान के इसकी पैकिंग करेंगे जैसा हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये देखिए पूरा हमने ये रेडी करके रख दिया है। जो उन लोगों को ये ऑर्डर करना है हमसे इस नंबर पर स्क्रीन पर जो दिख रहा है कॉल करके अपना ऑर्डर बुक करा सकते हैं। और ये पूरा अच्छी तरह से सैंपल हमने आपको बना के दिखाया है, कितनी चीज़ें, कितना लंबा प्रोसेस था इसका, कितनी अच्छी तरीके से इसको बनाया गया और ज़बरदस्त नुस्खा है। अमृतला बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। फाइनली लास्ट में देखो इस तरह की हमारी बोतल की पैकिंग आएगी, आप अच्छे से देख लीजिए। हम इसमें इस बोतल में डाल के इसको अच्छी तरह से, तो यहाँ पूरी सामग्री एक एक करके एक एक स्टेप सब कुछ मिला के इसको फाइनली एक टच दिया जा रहा है। ये हमारी ब्रांडिंग रहती है, क्योंकि देखो इस तरह से पूरी तरह से होममेड बनाने के बावजूद भी आपकी आंखों के सामने एक एक चीज़ दिखाकर इतना प्राचीन नुस्खा आपको अवगत कराया है। और इस तरह से ये हमारी बोतल रहेगी, इसमें ड्रॉपर आएगा। इस ड्रॉपर से आपको जितना ड्रॉपर में आता है उतना आपको लेके लिंग की मसाज ऊपर से नीचे की तरफ करनी है। और आप देखोगे आपका लिंग छोटा है, पतला है, कमज़ोर है, बिल्कुल उसमें ताकत नहीं है, वो हार्ड नहीं है। वो आप देखोगे इसको अगर आप 10 दिन भी लगा के देखोगे, 10 दिन के बाद आपको एक अलग सी क्रांति आपके लिंग में स्फूर्ति आएगी। आपको हर बार हर समय सिर्फ और सिर्फ सेक्स की इच्छा जगेगी।
और फाइनली दोस्तों इस तरह की हमारी एक पैकिंग हुई है कंप्लीट। आप देख लीजिए, अम्बरी तिला आपको अमेजन पर भी मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट पर भी मिल जाएगा। डायरेक्ट ऑर्डर करने पर आपको जल्दी हम कोरियर से पहुंचा देंगे, बिल्कुल कोई परेशानी होती नहीं है किसी प्रकार की। आपके घर पे बाय कुरियर हम पहुंचा देते हैं। और इस पर इस तरह का कुछ लिखा नहीं है, सारी इंग्रेडिएंट्स और सब कुछ बहुत ही आयुर्वेदिक और अच्छी तरीके से लिखा है, ताकि आपको इस घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक बार ज़रूर जो भी रोगी लिंग से परेशान है, जिनका लिंग छोटा है, पतला है, टेढ़ा हो गया है, बिल्कुल स्फूर्ति नहीं है, तनाव नहीं है लिंग में बिल्कुल भी, वीर्य कमज़ोर है, वो ज़रूर अमृत तिला का उपयोग करके देखें। उम्मीद करता हूँ मैं अपनी मेहनत से आप लोगों को समझा पाया हूँ और बता पाया हूँ और अच्छे से आपको विश्वास दिला पाया हूँ कि मैंने जो आपको आयुर्वेद चीज़ जो बताई है वो आप समझ पाए हैं। और आशा करता हूँ आगे भी आपको इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो लेके आता रहूँगा। एंसेंट इंडिया आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता है। धन्यवाद।